हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज फ्रेंड्स बनाएंगे हम ऐसा नाश्ता जिसको खाने में मज़ा आ जाएगा। आप टिफ़िन में बनाइए या फिर सुबह दोपहरी शाम इसको चाय के साथ में बनाइए, क्योंकि अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और सर्दियों में चाय के साथ कुछ इस तरह से नाश्ता मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो आज आपकी पुष्पा बनाने वाली है मेथी की बहुत ही खास रेसिपी। तो आपको क्या करना है, उसके लिए ले लेना है यहाँ पर उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर दो उबले आलू लिए हैं और सौ ग्राम मैंने करीब पनीर लिया है। तो सबसे पहले हम पनीर को यहाँ पर कद्दूकस कर लेंगे। मेथी की रेसिपी वैसे तो बहुत ही कई प्रकार से बनाई जाती है, पर जो बच्चे होते हैं वो मेथी का कुछ भी नाम भी ले लो तो वो मना कर देंगे तो खाने के लिए। पर मैंने सोचा आज किस तरह से बनाएंगे कि बच्चे तो क्या सभी इसकी डिमांड करेंगे। तो मैंने आज मेथी की बहुत ही स्पेशल रेसिपी बनाई है। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। तो यहाँ पर देखिए पनीर को मैंने कद्दूकस कर लिया और आलू को मैं मैंने पहले से उबाल के रख लिया है। तो जितने लोगों के लिए बनाना है उसके हिसाब से सामग्री को ले लेना। तो यहाँ सबसे पहले आपको आलूओं में एक भी गांठें नहीं रहना चाहिए, इस तरह से हमें आलूओं को मसल लेना है, या तो फिर आप यहाँ पर कद्दूकस कर सकते हैं। और यहाँ पर साथ में मैंने यहाँ पर लिया हुआ है फ्रेंड्स हरा मटर। अब इसके बाद हम या तो मैदा ले लीजिए या गेहूं का आटा ले लीजिए, जिससे भी आपको बनाना हो। तो मैंने गेहूं का आटा लिया है क्योंकि आटा जो होता है काफ़ी हेल्दी होता है। इसके बाद हम यहाँ पर गरम डालेंगे घी, क्योंकि सर्दी का सीज़न है तो घी इस समय जम जाता है। तो थोड़ा सा मैंने इसको गरम करके यहाँ पर डाला हुआ है। तो एक चम्मच भर करके हम घी डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पर जीरा डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर मंगरेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जीरा और अजवाइन दोनों को डाल दिया है। स्वाद के अनुसार हम नमक डालेंगे और सभी को यहाँ पर हमें अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हम बारीक कटी हुई लेंगे यहाँ पर मेथी। तो इस तरह से मेथी को मैंने क्या किया, थोड़ा सा काट लिया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेथी का हम इस्तेमाल कर सकें। अब हमें क्या करना है, पानी को डाल करके इसका आटा गूँथ करके तैयार कर लेना। और हमें कुछ भी मसाला यहाँ डालने की फ्रेंड्स ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम मसाला यहाँ पर दूसरा बनाएंगे जो हमने आलू से बना करके तैयार करना है। इसका हमें एक आटा लगा करके तैयार करना है। आटा हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, इसमें थोड़ा सा आप सूजी मिला दीजिए तो जो हमारा ये नाश्ता बनेगा बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। तो इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका एक टाइट डोर लगा करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर जो फ्रेंड्स ये नाश्ता है बनाने में बहुत ही समय कम लगता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इसको तो बनाना बनता ही है, और सर्दियों में खास करके मेथी की रेसिपी यदि ना बने तो मज़ा नहीं आता, क्योंकि अभी विंटर का सीज़न है। इस समय मार्केट में ढेर सारी पालक मेथी बहुत ही हरी हरी सब्जियां आना शुरू हो गई हैं। तो इस तरह से हमें इसका आटा लगा करके तैयार कर लेना है। मैंने यहाँ पर देखिए मेथी को जो मोटे मोटे डंठल होते हैं उसको निकाल करके पत्तियों पत्तियों को लिया है। इसके बाद के यहाँ पर जो हमने आलू का मसाला बनाया है, तो यहाँ पर मैंने आलू में कुछ मसाले डाल दिए हैं, जीरा, सौंफ, धनिया और साथ में स्वाद के अनुसार नमक। और जो मैंने पनीर यहाँ पर ग्रेट करके रखा हुआ था उसको भी मिला दिया है। थोड़ा सा आप चाट मसाला मिला लीजिए। तो मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार जो आपको पसंद है वो मिला करके तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर जो हमने आटा लगाया हुआ था इसकी अब हमें बना लेनी है छोटी छोटी से लोइयाँ। लोइयाँ बनाने के बाद इसके हम छोटे छोटे से पेड़े बनाएंगे। तो मैंने नींबू के साइज़ की यहाँ पर लोइयाँ बनाने के लिए काट करके तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमें ये नाश्ता बहुत ही कम समय में ये बना करके तैयार करना है। तो यहाँ पर बिल्कुल ही समय नहीं लगता इसको बनाने में। तो यहाँ पर देखिए अब इस तरह से हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा बीच में स्पेस करना है और इस तरह से हमें ये पनीर वाली जो हमने फिलिंग बनाई हुई है आलू मिक्स वगैरह की, इसको हमें इसमें भर देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें इस तरह से पैक कर देंगे ताकि जो मसाला है वो बाहर बिल्कुल ना निकले। अच्छे से हमें इस आटे में इसको कवर कर देना है। तो इस तरह से हम इसे सभी पूरा नाश्ता बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं सारा नाश्ता बना करके तैयार कर लिया, बिल्कुल भी समय नहीं लगा है। और बस ध्यान रखना है कि हमें ये जो फिलिंग भरी है ये बाहर बिल्कुल नहीं निकलनी चाहिए। अब आप चलते हैं इसको पकाने के लिए। तो पकाने के लिए आप या तो सैलो फ्राई कर लीजिए या फिर आप पूड़ी की तरह तल लीजिए, जैसा भी आपको पसंद हो। तो हम क्या करेंगे, कढ़ाई में हमने यहाँ पर तेल डाल दिया। तेल को हम थोड़ा सा हल्का गुनगुना करेंगे। बहुत ज़्यादा तेज़ हाई फ्लेम में यदि सेकेंगे आप तो क्या होगा, आपका जो नाश्ता होगा वो क्रिस्पी कम बनेगा। तो थोड़ा सा मीडियम आप गैस को रखिए और इस नाश्ते को डाल दीजिए। उलटते पलटते हुए कम से कम इसको एक मिनट तक सिकने दीजिए। तो यहाँ पर देखिए नाश्ते को मैंने यहाँ डाल दिया है। अब हम थोड़ा सा इसको पलट देंगे ताकि दोनों साइड से हमारा नाश्ता सिक चुके। मसाला तो ऑलरेडी हमारा पका हुआ है, पर हमें इसको अच्छा सा क्रिस्पी करना है। तो यहाँ पर इसको हम पकने देते हैं और यहाँ पर आप इस नाश्ते को किसी भी सॉस या चटनी के साथ फ्रेंड्स ले सकते हैं। मैंने आज ही चाय के साथ नाश्ता बनाया हुआ था, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और मेरे यहाँ तो ये नाश्ता कम पड़ गया। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी ये वीडियो शेयर किया जाए, आप लोग भी बनाएं। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर धीरे धीरे आना शुरू हो गया है। तो आपको जैसा भी कलर पसंद हो, थोड़ा सा डार्क पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा सेक लीजिए, यदि कम पसंद है तो आप कम सेकिए। यहाँ पर साथ में ही मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च को डाल दिया है। मिर्च भी क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी फ्राई मिर्च लगती है खाने में, तो थोड़ा सा जब भी आप हरी मिर्च को डालें या तो हल्का सा चीरा लगा दें या फिर थोड़ा सा तलते समय दूरी से बना लें, क्योंकि थोड़ा सा फटने का चांस रहता है, तो केयर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो थोड़ा सा फ्राई करते समय ध्यान रखें। तो मिर्च भी हमारी फ्राई हो चुकी है, इनको हम निकाल लेंगे। और जो हमारा नाश्ता है धीरे धीरे यहाँ पर कलर आना शुरू हो गया। आप देख पा रहे हैं कि हल्का सा इसमें कलर आ चुका है और थोड़ा सा धीमी आंच में हम इसको और सेकेंगे। गैस को मैंने यहाँ पर ऑफ़ कर दिया क्योंकि कढ़ाई जो है भारी तली वाली है, तो तेल हमारा काफ़ी यहाँ पर गर्म है। तो जब तक ये हमारा तेल ठंडा हो रहा है तब तक हम इसको इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर देखिए ये नाश्ता हमारा फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा खाने में शानदार बन करके ये तैयार हो गया। अभी मैं इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि कितना ये क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरह से फ्रेंड्स एक बार नाश्ता बनाइए, खाइए। और मैंने यहाँ पर साथ में बनाई है अमरूद की चटनी। आप किसी भी चटनी के साथ खाइए, सभी के साथ में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और ख़ास करके चाय के साथ में तो आप जब नाश्ता ये बनाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो हमारा आज का नाश्ता हेल्दी टेस्टी बन कर के तैयार है। और इस तरह से आप मेथी की रेसिपी बनाएंगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये आपने मेथी से बना करके तैयार की है। तो आपके बच्चे मेथी भी खा लेंगे। और मैंने यहाँ पर देखिए जो आलू और पनीर लिया हुआ है, ये तो बच्चों का फेवरेट है। तो इस तरह से आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये आपका नाश्ता बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगा और इसी तरह से ये क्रिस्पी बना रहेगा। आप घंटे दो घंटे जितने देर चाहो उतने देर रख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे नई।